हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं और ये है आपकी ENGLISH WORKSHEET number 11 schedule to be done on thirty first July 2021 for class ninth. Students, today we are going to learn about punctuation. Punctuation marks, we have learned the punctuation marks in class 8th and even the earlier worksheets we have done punctuation marks. और बेटे punctuation mark जो होते हैं, विराम चिन्ह जो आपके हैं, अलग-अलग तरह के विराम चिन्ह हैं जो लैंग्वेज को किस तरह से, किसी भी भाषा को कब ठहराव देना है, कब कहाँ पर कितना रुकना है, ये सब हमें punctuation marks से पता चलता है। और ये आपको punctuation marks के पिक्चर भी दी गई है और उसके छोटा सा एक रेफरेंस भी दिया गया कि कहाँ पे वो यूज़ होता है। तो punctuation mark first is most important, जहाँ सेंटेंस को ख़त्म करना है हम फुल स्टॉप का यूज़ करते हैं। देखिए तो फुल स्टॉप क्या करता है, at the end of a sentence आता है हमेशा, और लॉन्गेस्ट पॉज होता है, सबसे ज़्यादा जो लंबे समय का जो पॉज है, जो ठहराव है, वो कहाँ पर है, फुल स्टॉप में होता है। देन शॉर्टेस्ट, शॉर्टेस्ट जो है हमारा वो है कॉमा। कॉमा किस लिए यूज़ होता है, to separate items in a series. जब एक ही सीरीज में, एक ही लाइन में बहुत सारे ऑप्शन दिए, बहुत सारे एक मिलते जुलते आइटम्स दिए हैं, तो उन्हें अलग करने के लिए हम कॉमा का यूज़ करते हैं। Colon, colon to introduce a list, कोई लिस्ट है उसको बनाने के लिए हम कोलन का, या फिर टाइम को भी बेटा कोलन से, जैसे देखिए इस तरह से मैंने 4:35 लिखना है, 4:35 A M, 4:35 P M, 5:40 P M, तो इस तरह से क्या है ये कोलन का यूज़ किया जाता है टाइम को भी एक्सप्रेस करने के लिए। उसके बाद देखिए बेटा अपोस्ट्रोफी, तो अपोस्ट्रोफी क्या है, अपोस्ट्रोफी रिलेशन बताती है, to show whether a letter और number has been left out, या कोई भी ऐसी चीज़ है जो रह गई है तो वो भी अपोस्ट्रोफी की हेल्प से हम क्लियर कर पाते हैं। Then semi colon, semi colon देखिए ऊपर फुल स्टॉप वाला डॉट और नीचे आपका आ गया कॉमा, और इसको एक साथ जोड़ के क्या बन गया एक नया symbol semicolon, to join the independent clauses. दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस है जिनका एक इंडिपेंडेंट मीनिंग निकल रहा है अपने आप में ही, उनको एक साथ जोड़ने के लिए सेमी कॉलन का यूज़ किया जाता है। और क्वेश्चन मार्क आपको पता ही है कि क्वेश्चन पूछने के लिए to show that it is a question, आप उसको क्वेश्चन शो करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, question mark. Exclamation, exclamation after an exclamation, sudden जो फीलिंग्स होती हैं बेटा, एकदम से आपको बहुत अच्छा लगा, बहुत दुख हुआ, कोई चीज़ बहुत सुंदर लगी, तो आपके सडन फीलिंग्स जो चेंज होती हैं और सडन रिएक्शन जो होता है उसको ये अपोस्ट जो हमारा एक्सक्लेमेटरी मार्क है ये प्रेजेंट करता है। Then quotation marks, quotation marks कैसे होते हैं, इस तरह से आपकी कोटेशन आप कोई लिखते हैं तो उसको इन्वर्टेड कॉमास में जो आप कहते हैं उसे डालना है, तो उसका नाम है quotation mark. To indicate a phrase to show that someone else has written और सेड it. इससे ये शो होता है कि ये जो इन्वर्टेड कॉमास में वर्ड्स हैं ये किसी और के द्वारा हूबहू ऐसे कहे गए हैं या उन, अब आप देखिए जैसे ही सेड, ही सेड अगर आपका आया तो जैसा किसी ने कहा, उन, उसने कहा ही सेड। अब यहाँ पे एक स्मॉल कॉमा आया, स्मॉल पॉज हुआ और इन्वर्टेड कॉमास, फिर the earth revolves around the sun, around the sun. तो बेटा देखिए वहाँ यहाँ पर क्या है कि कोई बात जिसने जैसे कही है तो यहाँ पे ये इन्वर्टेड कॉमास में आगे स्टार्ट होते टाइम भी, और जब आपने सेंटेंस कंप्लीट किया तो नीचे फुल स्टॉप और ऊपर इन्वर्टेड कॉमास क्लोज। तो ये इन्वर्टेड कॉमास यानी कि इसको एक साथ क्या कहते हैं, कोटेशन मार्क। अब देखिए बेटा नेक्स्ट है read the following passage and punctuate where necessary. तो आपको ये पैसेज दिया गया है, ये पैसेज में कुछ गलतियाँ की गई हैं लिखने में, punctuation marks को यूज़ करने में, तो आपको उसको क्लियर करना है और आ, कैसे कि उसको समझना है, समझ के फिर उसको आपको रीराइट करना है विद करेक्ट punctuation marks. तो देखिए Mister and Mrs Anita Sharma with their two children Mohit and Meera live in Canada. वो कनाडा में रहते हैं Mister and Mrs Anita Sharma, और उनके बच्चों के नाम क्या है, मोहित एंड मीरा। वो सब कनाडा में रहते हैं। They spent a month in 2019 touring India so that children could see their beautiful country. अब उन्होंने 2019 में एक महीना पूरा इंडिया में टूर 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 करने में, यात्रा करने में लगाया और वो दिखाना चाहते थे कि हमारी जो कंट्री है वो कितनी खूबसूरत है। They visited Taj Mahal, Red Fort, Golden Temple. तो बेटा जहाँ ऑप्शन आ गए Taj Mahal, Red Fort, Golden Temple, Jaipur, तो यहाँ पर देखिए बेटा ये सारे ऑप्शंस थे और लास्ट ऑप्शन से पहले एक चीज़ और याद रखेंगे आप, क्या आता है, and. The kids were mesmerised by the, वो मंत्रमुग्ध हो गए थे बच्चे जो थे, by the beauty of Taj Mahal, Taj Mahal की ब्यूटी में, and they said it's incredible. तो यहाँ देखिए, यहाँ सबसे बड़ी चीज़ है they said, जब किसी उन्होंने कहा कि ये तो अतुल्य है। When they return to Canada they share their experience with their classmate. जब वो वापस केरल वहाँ पर आए कनाडा में, तो कनाडा में अपने क्लासमेट्स को बताया कि उन्हें कैसा लगा। और क्लास टीचर जो थी, क्लास टीचर मिसेस Rita asked what he most liked about Taj Mahal. Mohit replied that he liked the craftsmanship done on marble. उसको जो नक्काशी की हुई है मार्बल्स पे वो बहुत पसंद आई। तो अब देखिए बेटा, इसके बाद जो हमें ये करेक्ट करना है तो ये करेक्ट किया हुआ है आपका last but not the least. आप कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो कर रहे होंगे और आगे भी करते रहिए, सबसे करवाइए अपने जानने वालों से, और साथ ही साथ अपनी पढ़ाई भी रेगुलर करते रहिए बेटा। अब देखिए मिस्टर एंड मिसेस, तो मिस्टर में एम जो है एब्रीविएशन है, एब्रीविएशन मतलब शॉर्ट में जिसको लिखा जाता है तो उसका फर्स्ट अल्फ़ाबेट हमेशा कैपिटल रखते हैं। Anita Sharma with their two children Mohit and Meera lived in Canada. They spent a month in 2019 touring India. अब यहाँ देखिए बेटा, एम आपका कैपिटल किया गया, ये कैपिटल था, ये कैपिटल किया गया क्योंकि ये क्या है, ये एब्रीविएशन है, शॉर्ट में लिखा गया है, तो उसको जब हम यूज़ करते हैं तो एब्रीवेटेड फॉर्म में यूज़ करते हैं, और उसके बाद अगर पूरा लिखना पड़ेगा तो लिखना पड़ेगा कि आ, आप ये देखिए एम और एम यहाँ पे एब्रीविएशन है। अब अनीता शर्मा नाउन, नाउन हमेशा किससे स्टार्ट होता है, नाउन हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। Mister and Mrs Anita Sharma with their two children Mohit, अब मोहित भी क्या है, नाम है, और मीरा लिव इन कनाडा। अब कनाडा का भी देखिए सी बड़ा है क्योंकि ये कंट्रीज हैं, नाउन्स हैं। तो they spent a month in 2019 touring India. उन्होंने इसलिए 2019 में एक पूरा महीना इंडिया में टूर में, यात्रा में लगाया, so that children could see their beautiful country, ताकि बच्चे जो हैं अपनी ब्यूटीफुल कंट्री को देख सकें। तो बेटा यहाँ पे देखिए कनाडा के बाद फुल स्टॉप आया और द जो था वो टी कैपिटल हो गया इसीलिए। और वो चाहते थे कि उनके बच्चे जो हैं वो इंडिया के कल्चर को जाने, अपनी ब्यूटीफुल कंट्री को देखें। दे विजिटेड ताजमहल, उन्होंने कहाँ कहाँ विजिट किया, देखिए कॉमा आया, very good. They visited Taj Mahal, Red Fort, then Golden Temple and Jaipur. हमेशा लास्ट ऑप्शन से पहले जैसे मैंने अभी बताया था एंड आएगा। The kids were mesmerised by beauty of Taj Mahal, तो बच्चे जो थे वो मंत्रमुग्ध हो गए थे जो ताजमहल की है उसकी ब्यूटी को देखकर। They said and they said, अब आप देखिए एंड they said में क्या आ रहा है, कोटेशन मार्क्स, जैसा कि उन्होंने कहा, इसलिए इट्स इनक्रेडिबल, तो यह अतुल्य है, उन्होंने ऐसा कहा। तो जो उनके कहे हुए वर्ड्स हैं उनको हम किस में डालते हैं, कोटेशन मार्क्स में। और ये हमारा एकदम जो एक्सप्रेशन है, सडन इम्प्रेशन है, तो वो क्या है, एक्सक्लेमेटरी मार्क के साथ है। When they return to Canada, अब यहाँ देखिए सेंटेंस ख़त्म नहीं हुआ और दे आ गया तो यहाँ क्या लगेगा? Comma. When they return to Canada, जब वो वापस कनाडा गए, they share their experiences with their classmate. उन्होंने अपने जो एक्सपीरियंसेस थे, अपने अनुभव थे, अपने क्लास क्लासमेट्स के साथ शेयर किए। और फुल स्टॉप आया, देखिए बेटा सेंटेंस ख़त्म हो गया था तो फुल स्टॉप आएगा। Class teacher Mrs M capital Rita asked, उन्होंने क्लास टीचर जो है मिसेस रीता, उन्होंने पूछा मोहित व्हाट ही मोस्ट, अब अब उन्होंने क्या Mrs class teacher Mrs Rita asked Mohit, उन्होंने मोहित से पूछा what he most liked about, वो क्या सबसे ज़्यादा पसंद करता है ताजमहल। अब उसने उनसे पूछा कि मिसेस रीता ने कि मोहित तुम्हें ताजमहल में ऐसा क्या अच्छा लगा, तो Mohit replied that he like the craftsmanship done on marble. तो उसने ये रिप्लाई दिया कि जो मार्बल पर नक्काशी की जाती है, जो क्राफ्टमैनशिप की जाती है, वो उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो last but not the least बेटा, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर ज़रूर फॉलो करिएगा। Keep maintaining social distance of six feet और two yards and wear a mask, wash your hands regularly with soap and water. So keep learning and enjoying, stay blessed and healthy and take care of yourself. Thank you. Have a nice day.